Hello dear students, welcome back to organised knowledge channel. और आज की इस वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करेंगे worksheet number 75 for class ninth. सामाजिक विज्ञान की ये worksheet है जो आपके लिए 21 जनवरी 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की worksheet में हम पाठ दो भारत का भौतिक स्वरूप उसकी पुनरावृत्ति करेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन भी प्रेस कर लो ताकि आप बच्चों को हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। प्रश्न एक करेंगे, दो नदियों के बीच का भाग क्या कहलाता है? दो नदियों के बीच का भाग क्या कहलाएगा? दोआब, दून, द्रोणी, महाखड। तो दो नदियों के बीच का भाग जो है वो कहलाता है दोआब। तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? क जो है इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न दो, विश्व का सबसे बड़ा आवासीय नदी द्वीप डैश नदी में स्थित है। तो विश्व का सबसे बड़ा आवासीय नदी द्वीप डैश नदी में स्थित है, कौन सी नदी में? ब्रह्मपुत्र। ठीक है, तो आप लिख देंगे ब्रह्मपुत्र, ये इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए प्रश्न तीन, सतलुज तथा काली नदियों के बीच स्थित हिमालय का भाग कुमाऊं हिमालय के नाम से जाना जाता है। तो सतलुज और काली नदियों के बीच जो स्थित हिमालय है उसका भाग जो है वो कुमाऊं हिमालय के नाम से जाना जाता है। तो ये बिल्कुल ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? ये सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए प्रश्न चार, गोवा के दक्षिण में स्थित पश्चिमी तटीय पट्टी, दक्षिण में स्थित पश्चिमी जो तटीय पट्ट है उसको क्या कहेंगे? कोरोमंडल, कन्नड़, कोंकण या उत्तरी सरकार। तो क्या कहेंगे उसको? हम कन्नड़ कहते हैं। ख जो है इसका सही उत्तर होगा। डैश झील भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील है। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। डैश झील भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील है, कौन सी झील है? चिल्का झील। ठीक है, चिल्का झील जो है वो खारे पानी की सबसे बड़ी झील है। नेक्स्ट करेंगे प्रश्न छह। प्रश्न छह है, दिए गए अनुच्छेद को ध्यान से पढ़ें और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। आपको अनुच्छेद दिया गया है, इन प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। उत्तरी मैदान तीन प्रमुख नदी प्रणालियों सिंधु, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र तथा इनकी सहायक नदियों से बना है। तो उत्तरी मैदान जो है तीन नदी प्रणालियां हो गई, सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र, और इनकी सहायक नदियां हैं। यह मैदान जलोढ़ मृदा से बना हुआ है। कौन सी मृदा से? जलोढ़ मृदा से। लाखों वर्षों में हिमालय के गिरिपाद में स्थित बहुत बड़े बेसिन द्रोणों में जलोढ़ों का निक्षेप हुआ, जिससे यह उपजाऊ मैदान का निर्माण हुआ। ठीक है, तो ये मैदान कैसा है? ये मैदान उपजाऊ मैदान है। इसका विस्तार सात लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र पर है। यह मैदान 2400 किलोमीटर लंबा और 240 से 320 किलोमीटर चौड़ा है। यह सघन जनसंख्या वाला भौगोलिक क्षेत्र है। समृद्ध मृदा आवरण, पर्याप्त पानी की उपलब्धता एवं अनुकूल जलवायु के कारण कृषि की दृष्टि से भारत का अत्यधिक उत्पादक क्षेत्र भी है।
उत्तरी पर्वतों से आने वाली नदियाँ निक्षेपण कार्य में लगी हैं। नदी के निचले भागों में ढाल कम होने के कारण नदी की गति कम हो जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप नदियाँ द्वीपों का निर्माण होता है। ये नदियाँ अपने निचले भाग में गाद एकत्र गाद यानी जो मिट्टी है वो एकत्र हो जाने के कारण बहुत सी धाराओं में बट जाती हैं। इन धाराओं को वितरिकाएँ कहा जाता है, यानी वितरण करने वाली अलग अलग धाराओं में बट जाएँगी तो इनको कहा जाता है वितरिकाएँ। अब देखिए यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं। उत्तरी मैदान की तीन प्रमुख नदी प्रणालियों के नाम बताइए। सो यहाँ से आप आंसर लिख लेंगे, सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र, ये जो है क्या है, तीन प्रमुख नदी प्रणालियाँ हैं। सेकंड देखिए, उत्तरी मैदान का निर्माण मुख्यतः किस प्रकार की मृदा से हुआ है? तो यह मैदान किस प्रकार की मृदा से हुआ है? जलोढ़ मृदा से बना है। तो ये आपका फर्स्ट का आंसर हो जाएगा, ये आपका सेकंड का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए थर्ड वन, नदीय द्वीपों का निर्माण क्यों होता है? तो देखिए नदीय द्वीपों का निर्माण क्यों होता है, हमने पढ़ा अभी, नदी के निचले भागों में ढाल कम होने के कारण नदी की गति धीमी हो जाती है, कम हो जाती है, और जिसके परिणाम स्वरूप नदीय द्वीपों का निर्माण होता है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है उत्तरी मैदान कृषि की दृष्टि से अत्यधिक उत्पादक क्षेत्र क्यों है? तो ये आंसर आप लिखेंगे, उत्तरी मैदान जो है कृषि की दृष्टि से अधिक उत्पादक क्षेत्र क्यों है? क्योंकि यहाँ पर समृद्ध मृदा आवरण, पर्याप्त पानी भी है और अनुकूल जलवायु के कारण यहाँ की कृषि दृष्टि से भारत का अत्यधिक उत्पादक क्षेत्र है। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर चार का आंसर हो जाएगा। तो हमारे चारों क्वेश्चन हो गए हैं, जो भी हाईलाइटेड में है ये आपके जो है आंसर है। ये फर्स्ट का हो गया, ये सेकंड का हो जाएगा और ये आपका जो है आंसर हो जाएगा थर्ड का और ये फोर्थ वन। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है दून से आप क्या समझते हैं? तो आइए करते हैं दून से हम जो है क्या समझते हैं इसका आंसर। यहाँ से आप इसका आंसर करेंगे, दून से आप क्या समझते हैं? मध्य हिमालय व महान हिमालय के बीच पाए जाने वाली घाटियों को क्या कहते हैं? घाटियों को दून कहते हैं, जैसे देहरादून। नेक्स्ट प्रश्न आठ है, खादर और बांगर में कोई तीन अंतर बताइए। खादर वो नवीन जलोढ़ मिट्टी है, जबकि बांगर जो है वो पुरानी जलोढ़ मिट्टी है। दूसरा अंतर लिखेंगे, खादर अधिक उपजाऊ भूमि है, जबकि बांगर कम उपजाऊ भूमि है। तीसरा अंतर लिखेंगे, खादर नदी के समीप की निम्न भूमि है, जबकि बांगर नदी से दूर की उच्च भूमि है। तो ये तीनों अंतर जो है आप इसमें लिखेंगे। नेक्स्ट देखिए, प्रश्न नौ है, प्रायद्वीपीय पठार की प्रमुख विशेषताएँ बताइए। पहला क्या होगा, प्रायद्वीपीय पठार ये किस आकार के हैं? ये त्रिभुज के आकार के हैं। दूसरा लिखेंगे, इसको दो भागों में बांटा जा सकता है, मध्य उच्च भूमि तथा दक्कन का पठार। तीसरा है, यह भूभाग कृषि के लिए कम उपयुक्त है। तो ये तीनों जो है पॉइंट आप लिख देंगे।
नेक्स्ट है प्रश्न, नेक्स्ट जो है ये एक और पॉइंट आप लिखेंगे, प्रायद्वीपीय पठार खनिज तथा वन संपदा में धनी है। तो ये चार पॉइंट आप लिख देंगे। नेक्स्ट है प्रश्न दस, भारत की भूमि महान भौतिक विविधताओं को प्रदर्शित करती है। पाँच उदाहरणों के साथ इस कथन को स्पष्ट कीजिए। तो आंसर क्या लिखेंगे? भारत में अत्यधिक भौतिक विशेषताएँ पाई जाती हैं, जिसके आधार पर भारत को छह भौतिक भागों में बांटा जा सकता है। पहला क्या लिखेंगे? पहला है हिमालय प्रदेश। तो हिमालय जो है यह भारत की जलवायु को प्रभावित करता है। तो हिमालय के कारण भारत की जलवायु जो है निरंतर उसमें बदलाव आता है। नेक्स्ट देखिए दूसरा है उत्तरी भारत का विशाल मैदान। जो उत्तरी भारत का विशाल मैदान है यह मैदान उपजाऊ मिट्टी और पेयजल उपलब्धता के लिए कृषि के लिए अत्यधिक उपयुक्त है। तीसरा है थार का मरुस्थल। यह भारत के पश्चिम में स्थित है और यह वनस्पति तथा यहाँ पर क्या है, वनस्पति और जल का अभाव है। नेक्स्ट है नंबर चार, प्रायद्वीपीय पठार। प्रायद्वीपीय पठार यह भारत का सबसे प्राचीन भूभाग है तथा यह खनिज तथा वन संपदा में धनी है। नेक्स्ट करेंगे तटीय मैदान। तटीय मैदान जलोढ़ मृदा से निर्मित उपजाऊ मैदान है। ठीक है, तटीय मैदान क्या है? जलोढ़ मृदा से निर्मित उपजाऊ मैदान है। नेक्स्ट लास्ट द्वीप समूह। मुख्य भूमि के अलावा लक्षद्वीप समूह तथा अंडमान निकोबार द्वीप समूह भी भारत का क्या है? भारत का भूभाग है। तो ये पॉइंट जो है आप इसमें लिख देंगे। तो ये हो गए आपके टोटल टेन क्वेश्चन। और अब आपको ये क्वेश्चन जो है I hope बिल्कुल क्लियर है। कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर पूछ सकते हो। And thanks for watching students.